दोस्तो हाली में एरपोर्ट पर एक ऐसा नाजरा देखने को मिला जो बहुत ही कम देखने को मिलता है जहाँ इस वीडियो में भारत की संस्क्रतियों संस्कार साफ चलगती है आपको बता देखे हाली में शीराम जी का खिरदार निबाने वाले अरून गोविल जी जब एरपोर्ट पर आये तो उन्हें वाचानक एक आदमी और उनकी पत्नी ने देखा तो वे अपनी चपल निकालकर अनूल गोविल जी की चंड़ों में अदमस्तक हो जाते हैं इसी बीच मैला अरून गोविल जी को राम जी की चवी में देखकर अपने आसों नी रोक पाई और उनके आगे गुटनों पर बैठकर हाथ जोड़ने लगी जिसी बीच अरून गोविल भी मेला को हाथ जोड़ कर उठाने के लिए कह रहे थे इसके पाद अरून गोविल जी ना मेला को एक कपड़ा दिया जो शुरू में तो मेला लेने से मना कर देती है और अपने प्रभू को देखकर रोती भी दिखती है जिसके पाद जब मेला अरून गोविल जी की बेट ले लेती है तब भी उनका हाथ जोड़ के शुक्री आदा करती है और यारी दिर्श्य इतना ज़्यादा खोबसूरत था कि हर किसी यहां के नम हो गई खाज आता है आप जीसे जैसा देखता है उनकी शबी आपके दिन में वैसी ही बन जाती है फिर वो सालो साल तक नहीं बदलती नब्बे के देशक माई रामानत स्वामेगी रामायन मैरून कोविल जी ने राम जी का गिर्दार इतना भैतरीन तरीके से निबाय था जो चबी आज भी सबकी यादों के अंदर बसी हुई है और उस दोर में रामायन हर गर में टीवी में देखी जाती थी जहां दितर लोग तो शीराम जी को टीवी पर देखते उनकी पूझा कंड लगते थे जिसके चलते लोग उन्हें आज भी देखते हैं आपको बता देगी वीडियो में अरूं गोविल जी महाराश्ट्रे के संबाजी नगर में राम लीला देखने के लिए पहुंचे थे जिस दोरानी एरपोर्ट से बज़रते वक्त मेला अपने शीराम जी को देखकर उनके पैरों में नदमस्तक हो गई और प्रणाम करने लगी दोस्तों किसी भी भी नहीं था कि प्रदी यह उती सची आस्ता जो देख मेला के आशू भी आज़ते हैं जिसके बाद मेला ने अरूं गोविल जी को जाते से में उनके साथ एक तस्वीर भी चुमाई वैसे दोस्तों आप इस भैतरी नजार इकली क्या कहना है कमेंट में जरूर बताइएगा और ऐसे लेटेश अपजेट सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा